आप सभी को नमस्कार। आज यहाँ Itanagar में थोड़ा बहुत law and issue law and order का इशू को देख पा रहा है सोशल मीडिया में। जबकि ये अपना अरुणाचल का पीस के लिए ये अच्छा बात नहीं है। तो इसमें मैं कुछ क्लैरिटी Arunachal Pradesh का जनता के सामने में रखना चाहेगा। अभी जो मैटर को लेके यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर में टर्न आउट जो हो रहा है, बेसिकली ये जो Arunachal Pradesh public service commission में जो घोटाला हुआ है, वेरी अनफॉर्चुनेट घोटाला हुआ है, उसका कारण से अभी ये जो लॉ एंड ऑर्डर देखने को मिल रहा है। आप सभी Arunachal Pradesh का जनता को पता है कि जब ये पेपर लीकेज का मैटर जब आया तो गवर्नमेंट ने उसको विद आयरन हैंड हम लोग ने पूरा टैकल किया है। हम लोग भी बहुत ही कंसर्न है, जितना अपना Arunachal Pradesh के पेरेंट्स, जितने हमारे यूथ्स, आप लोग जितना कंसर्न है उससे भी कहीं गुना ज़्यादा सरकार भी उतना ही हम लोग कंसर्न है। इसको देखते हुए पब्लिक मेमोरेंडम का मुताबिक इन्वेस्टिगेशन को फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट करने के लिए सभी लोग ने मांग किया है कि इसको सेंट्रल इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी जैसे सीबीआई को देना है। तो सरकार ने साथ ही साथ पूरा एपीसीएस का मैटर को सीबीआई को ट्रांसफ़र भी कर दिया है। मैंने डे वन से ही कहा है कि पब्लिक सर्विस कमीशन एक ऑटोनॉमस एक बॉडी है, उसको सिस्टम को ओवरहॉलिंग करना ज़रूरी है टॉप टू बॉटम। इसीलिए जितने भी हमारा फॉर्मर जो मेंबर्स और चेयरमैन उन लोग ने रिज़ाइन कर दिया था। इसके बाद सरकारी कर्मचारी जो वहाँ पे पब्लिक सर्विस कमीशन में जो लोग थे, क्योंकि ऑटोनॉमस है वो पब्लिक सर्विस कमीशन का अंदर में आता है, उसके लिए अलग से कैबिनेट बैठा के उसको भी हम लोग ने सर्विसेज को भी मर्जर सिविल सेक्रेटरीट के साथ भी मर्जर भी कर दिया। तो हम चाहते हैं कि जो अभी जो वैक्स इशू में जो पूरे ये पब्लिक सर्विस कमीशन का वजह से जो फंसा हुआ है उसको क्लींजिंग करना ज़रूरत है। तो इसलिए नया कमीशन का भी एडवर्टीजमेंट किया, उसको नया कमीशन को भी गठन करके स्वेरिंग इन का जो बात जब चल रहा था, तो मैं सोचा कि पब्लिक का इंटरेस्ट के लिए ये अच्छा बात है, क्योंकि जब तक पब्लिक सर्विस कमीशन का गठन नहीं होगा उन लोग फिर आगे का जो रणनीति है, जैसे मैंने कहा कि पब्लिक सर्विस कमीशन एक ऑटोनॉमस बॉडी है, उसमें सरकार का कुछ कंट्रोल नहीं होता है। तो जो लेकुना है वहाँ पे ऑलरेडी लास्ट टाइम जिसका कारण से एसओपी स्ट्रिंजेंट नहीं होने का कारण से जो लीकेज हुआ, तो नया कमेटी कमीशन आने का बाद वो लोग एसओपी बनाएंगे और जितने भी जो एग्ज़ाम्स कैंसिल या डिफर करके रखा हुआ है उसको फर्दर फिर वो लोग एडवर्टीज़मेंट करके, नोटिफिकेशन करके एडवर्टीज़मेंट करेंगे। मगर I think तो भी कुछ कम्युनिकेशन गैप के वजह से जो अभी अपना जो ऑर्गेनाइजेशन है pan Arunachal joint steering committee, तो उनका भी कुछ थर्टीन पॉइंट्स का जो मांग है उसको भी देखते हुए हमारा जो होम मिनिस्टर बामांग फेलिक्स के अंतर्गत में कमेटी बैठा के उसको भी टाइम टू टाइम काफ़ी बार भी वहाँ पे डिस्कशन हुआ है। तो अभी भी आज सुबह मैंने इस सिचुएशन को देखते हुए अर्जेंट एक कैबिनेट बुलाया। कैबिनेट बुला के अभी जो स्वेरिंग इन जो चेयरमैन और मेंबर का जो होना था आज, उसको भी पब्लिक का वॉइसेस को सुनते हुए उसको भी हमने कैंसिल कर दिया है। अभी मैं चाहता हूँ क्योंकि जो भी इश्यूज़ है हम लोग मिल के बात करना चाहिए। हम लोग सड़क में उतार के तोड़ फोड़ करके आपस में आर्म पर्सनल्स के साथ में लड़ाई झगड़ाई करके इससे कुछ सोल्यूशन नहीं होगा। तो मेरा आप सभी से अपील है, खास करके Itanagar एरिया में जितने भी जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, बिल्कुल सरकार का हमेशा सॉफ्ट कॉर्नर अपना पब्लिक का साथ ही है। हम लोग जितने भी जो पॉइंट्स, थर्टीन पॉइंट्स जो आप लोग ने दिया है, पहले भी आपका अपना होम मिनिस्टर के साथ में डिस्कस हो चुका है। दोबारा भी मैं अपना लेवल में उसको डिस्कशन करने के लिए मैं पूरा तैयार हूँ। ये सरकार सबका सरकार है, it's a very inclusive सरकार, सबका सुनने वाला सरकार है, सबको लेके चलने वाला सरकार है। तो मैं आज Itanagar में जो लोग प्रोटेस्ट के तौर पे यहाँ पे जो निकला है, आप सभी से मैं अनुरोध करेंगे, कैबिनेट ने ऑलरेडी डिसाइड कर चुका है कि जो मेंबर्स और चेयरमैन का स्वेरिंग इन है उसको हम लोग ने कॉल ऑफ कर दिया है। और कल यानी कि अठारह फरवरी मैं इनवाइट करेंगे अपना जो steering committee, pan Arunachal joint steering committee के मेंबर्स को और सभी स्टेक होल्डर्स जो आना चाहते हैं वहाँ से अपना सिविल सेक्रेटरीट में आप लोग ग्यारह बजे, कल ग्यारह बजे आइए। पूरे जितने भी जो इश्यूज़ है हम लोग बैठ के फिर दोबारा से भी हम लोग डिस्कस करेंगे ज़रूर। तो मैं आप सभी इस मीडिया आज दोस्तों जितने भी जो यहाँ आए हैं, आप सभी के माध्यम से अपील करता हूँ कि अभी जो भी जो प्रोटेस्ट कर रहा है आप लोग वापस पीसफुली अपना घर चले जाइए। यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर को एक अगली सिचुएशन टर्न नहीं होना है, ये हमारा स्टेट के लिए बहुत बदनाम होगा। तो बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, एक क्वेश्चन पूछूं सर? क्वेश्चन है, उन लोगों का ये कहना है कि छः महीने से उन लोग इसी मुद्दे को लेकर प्रोटेस्ट कर रहे थे। अब जब ज-, जाके वायलेंस स्टार्ट हुआ तभी जाके क्यों सरकार कोई कदम उठाती है?
इसमें देखिए थर्टीन पॉइंट्स में ऑलरेडी मैंने जो कहा है कि बामांग फेलिक्स जो होम मिनिस्टर का अंतर्गत में कमेटी बना के वो लोग टाइम टू टाइम काफ़ी इसमें डिलिब्रेशंस भी हुआ है। I think कहीं ना कहीं जो डेलिब्रेशंस जो हुआ है, I think वो मासेस को कम्युनिकेट या तो कमेटी की ओर से या तो सरकार की ओर से शायद कम्युनिकेट ठीक ढंग से हो नहीं पाया है। तो अभी आ, देखने को मिल रहा है कि बहुत सारा एलिमेंट्स इसमें मिसअंडरस्टैंडिंग मैसेजेस वगैरह भी सर्कुलेट हो रहा है। तो इसलिए मैंने कहा कि अभी मैं अपना लेवल में पूरा थर्टीन पॉइंट्स को बैठ कर मैं अपना लेवल में हम उसको दोबारा फिर डिस्कस करेंगे।
ओके।
सर आज का एक्चुअली इश्यूज जो है था ये आज को शपथ ग्रहण का विषय में था और thirteen point charter of demand का था जो बच्चों लोग और एस्पायरेंट्स लोग और, और कल क्या हुआ था कुछ प्रोटेस्ट हुआ था। प्रोटेस्ट ने एक डिसीजन ले लिया कि बंद कॉल करना है बोल के। अ, उसका वजह से आज सुबह से पूरा Itanagar में ऑलमोस्ट लॉलेसनेस टाइप हो गया सिचुएशन अगली टर्न हो रहा है। तो अभी सुनने में आया कि कुछ पुलिस फोर्स सीआरपीएफ और यूथ्स लोगों को भी काफ़ी इंजरी हुआ है। अ, तो उसके लिए सर सरकार अभी क्या कर रहा है और कल कल जब आप बात करने जा रहे हैं तो ये सब का ऊपर में भी डिस्कशन होगा क्या?
हाँ देखिए, सबसे पहले तो बंद कॉल जो है, मैं हमेशा कहते आया हूँ कि बंद कॉल जो है किसी भी चीज़ का वो सॉल्यूशन नहीं है। तो हम लोग अक्रॉस the table बैठ के ही जो भी प्रॉब्लम है उसको बातचीत करके हम लोगों को सॉल्व करना होगा। और आज अनफॉर्चुनेटली जितने भी जो लोग आज चाहे पुलिस का हो या चाहे प्रोटेस्टर का हो, जो लोग इंजर्ड हुआ है, हमारा पूरा पूरा उसमें काफ़ी दुख है हम भी। और सरकार की ओर से अगर ट्रीटमेंट में कुछ भी अगर मदद पड़ने से भी वो भी हम लोग खर्चा उठाने के लिए भी तैयार है।
Okay thank you sir.
Thank you.